Supreme court में वायु प्रदूषण मामले में सुनवाई हुई। इस सुनवाई में कोर्ट ने दिल्ली और पंजाब सरकार को एक बार फिर जमकर खरी खरी सुनाई। कोर्ट ने दिल्ली, पंजाब और उत्तर प्रदेश सरकार को फटकार लगाते हुए कहा कि बीते छह साल में ये सबसे प्रदूषित नवंबर रहा है। कोर्ट ने पूछा कि वायु प्रदूषण रोकने के लिए क्या कदम उठा रहे हैं। पंजाब सरकार ने कहा कि हमने पराली जलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की है और करीब 100 एफआईआर दर्ज की हैं और लगभग दो करोड़ रुपए का जुर्माना भी वसूल किया है। पंजाब सरकार ने कहा कि पंजाब के छह जिले में पूरी तरीके से पराली नहीं जलाई गई। अदालत ने आदेश में कहा कि खेतों में पराली जलाने की घटनाओं में कमी नहीं आई है। पराली जलाने के लिए भूमि मालिकों के खिलाफ नौ सौ चौरासी एफआईआर दर्ज की गई हैं। दो करोड़ रुपए से अधिक का पर्यावरण मुआवजा लगाया गया है, जिसमें से 18 लाख रुपए वसूल किए गए हैं। और कोर्ट में कहा गया कि पराली जलाने की जितनी घटनाएं हुई हैं, उनमें से 20 मामलों में ही जुर्माना लगाया गया है। अदालत ने अहम टिप्पणी करते हुए कहा कि किसानों को खलनायक बनाया जा रहा है और यहां अदालत में उनकी बात नहीं सुनी जा रही है। कोर्ट ने कहा, पराली जलाने के लिए किसानों के पास कुछ कारण होगा। पंजाब सरकार को उन्हें पराली जलाने से रोकने के लिए सहायता राशि देनी चाहिए। कोर्ट ने कहा कि पंजाब को वित्तीय प्रोत्साहन देने के तरीके में हरियाणा से सीख लेनी चाहिए। जस्टिस कौल ने कहा कि जो लोग कानून का उल्लंघन कर रहे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। जो लोग पराली जला रहे हैं, उन्हें एमएसपी का लाभ ना दिया जाए। इसके अलावा अन्य फसलों को भी प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए। कोर्ट ने कहा कि पंजाब और केंद्र सरकार को राजनीति को छोड़कर प्रदूषण को कम करने के लिए काम करना चाहिए। कोर्ट ने दिल्ली के कैबिनेट सेक्रेटरी की कमेटी को प्राइवेट जगहों पर कंस्ट्रक्शन के पहलू पर गौर करने को कहा। जस्टिस कौल ने कहा कि पंजाब में जमीन नमी खोती जा रही है क्योंकि जल स्तर कम होता जा रहा है। यदि जमीन सूख गई तो बाकी अन्य फसलें भी प्रभावित होंगी। कोर्ट ने ये भी कहा कि अगर दिल्ली सरकार आदेश का पालन नहीं करेगी तो कोई और रास्ता नहीं बचेगा हमारे पास। कोर्ट ने कहा कि अभी भी दिवाली और यूपी में खुले में कूड़ा जलाया जा रहा है। यही बात एमिकस भी बता रहे हैं। साथ ही पुराने वाहनों पर कलर कोडेड स्टिकर नहीं लगाने पर भी शीर्ष अदालत ने संज्ञान लिया। अदालत ने समिति से इस पहलू पर गौर करने और ये पता लगाने को कहा है कि नियमों के पालन के लिए राज्यों को क्या निर्देश जारी किए जाएं। दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण को लेकर सुप्रीम कोर्ट 5 दिसंबर को अगली सुनवाई करेगा। Bureau report, APN.